नमस्कार साथियों, अगर आप लोग किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, प्रिपरेशन कर रहे होंगे, जिसमें आप देखिए चाहे आप लोग UPSC की बात कर लीजिए, यानी कि सिविल सर्विस की बात कर लीजिए, या स्टेट PCS की बात कर लीजिए, जिसमें आप देखिए आपका mppsc हो गया, बिहार PCS हो गया, राजस्थान PCS हो गया, उत्तर प्रदेश PCS हो गया, या छत्तीसगढ़ PCS हो गया, महाराष्ट्र PCS हो गया, उत्तराखंड पीएस PCS हो गया, इस तरह के जितने भी आपके स्टेट PCS होते हैं, या फिर आप देखिए SSC Bank, Railway, या फिर आप देखते हैं स्टेट स्टेट लेवल पर भी आपके कई गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं जिसमें जीके और जीएस से क्वेश्चंस पूछे जाते रहे हैं। और आप देखिए सेंट्रल के भी कई एग्जाम होते हैं, उसमें भी आपके जीके जीएस से अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस आते हैं। और अगर आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के उसका देखा करिएगा, उनका आप मूल्यांकन करिएगा और देखिए आपकी परीक्षाओं में कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, समझ रहे हैं आप लोग। और आपने देखा होगा कि आपको lucent पढ़ने की सलाह जरूर दी जाती है। और आप देखिए कि आपके वनडे एग्जाम में काफ़ी हद तक lucent कवर कर लेता है, जो क्वेश्चंस आते हैं उनके काफ़ी हद तक आप लोग आंसर देने की स्थिति में पहुंच जाते हैं। और इसमें आप देखेंगे lucent में सामान्यतः आपको बड़े फैक्ट बाय फैक्ट देखने को मिलेंगे। आपको विस्तार में अगर नहीं पढ़ना है तो आप लोग lucent को बहुत अच्छे से कवर कर सकते हैं। और आप में से कई लोगों की ये मांग भी थी कि हमें नई lucent का रिव्यू करना चाहिए, हमें नई lucent को पढ़ना चाहिए, पुरानी lucent को हम लोगों ने कवर किया हुआ था। तो आज ही इस बुक्स को मैं खरीद कर लाया हूँ। और देखिए मेरा सिर्फ उद्देश्य आप लोगों के लिए खरीद कर लाया हूँ, मेरा कोई इसमें मेरा काम नहीं था। और इसकी देखिए lucent book review review के नाम से आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बना देते हैं, उसी में lucent से संबंधित सभी क्लासें आपकी डली रहेंगी, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। सबसे पहले हम लोग lucent में क्या पढ़ेंगे इसे देख लेते हैं। तो आप लोग लोगों के सामने कवर पेज दिख ही रहा है lucent का, दिख रहा है या नहीं दिख रहा है? तो हम लोग विषय सूची की अगर हम लोग बात करें तो याद रखिए हम लोग इसमें इतिहास पढ़ेंगे और इतिहास में हम लोग खासकर सबसे पहले प्राचीन भारत देखेंगे। और प्राचीन भारत में हम लोग प्राचीन भारतीय इतिहास के क्या स्रोत हैं, किस तरह से हम लोग प्राचीन भारत के बारे में जानते हैं, उस पर बात करेंगे हम लोग। फिर आपकी प्रागैतिहासिक काल को देखेंगे, सिंधु सभ्यता को देखेंगे, वैदिक सभ्यता को देखेंगे, महाजनपदों पर महाजनपदों का उदय किस तरह से होता है उस पर बात करेंगे। जैन धर्म, बौद्ध धर्म, शैव धर्म, वैष्णव धर्म, इस्लाम धर्म, ईसाई धर्म, पारसी धर्म, इन सभी धर्मों के बारे में भी हम लोग बात करेंगे। और याद रखिए इसमें पॉइंट टू पॉइंट आपको देखने को मिलेगा, यानी कि जिस तरह के आपके क्वेश्चंस बनते हैं ना, फैक्ट ही देखने को आपको मिलेंगे।
मगध का, मगध राज्य का उदय किस उदय किस तरह से होता है, उत्कर्ष भी देखेंगे हम लोग। फिर सिकंदर के बारे में जानेंगे, सिकंदर महान। फिर हम लोग मौर्य साम्राज्य के बारे में जानेंगे, ब्राह्मण साम्राज्य के बारे में जानेंगे, भारत के यवन राज्य के बारे में भी बात करेंगे, शक के बारे में बात करेंगे, कुषाण के बारे में बात करेंगे, संगम युग के बारे में भी हम लोग बात करेंगे, गुप्त साम्राज्य के बारे में भी बात कर लेंगे, वाकाटक राजवंश के बारे में बात करेंगे, पुष्यभूति वंश या फिर वर्धन वंश, इस पर भी हम लोग बात करेंगे। दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंश देखेंगे, सीमावर्ती राजवंशों का अभ्युदय किस तरह से होता है उसे भी हम लोग देख लेंगे, और राजपूत राजवंशी की उत्पत्ति किस तरह से होती है उसे भी हम लोग देख लेंगे। पहले हम लोग क्या करेंगे कि प्राचीन भारत को एक क्लास में कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद हम लोग मध्यकालीन भारत में जाएंगे और मध्यकालीन भारत में हम लोग क्या करेंगे, भारत पर अरबों का आक्रमण किस तरह से हुआ है उसे हम लोग देख लेंगे। फिर आप देखिए महमूद गजनी के बारे में पढ़ेंगे, मोहम्मद गौरी को पढ़ेंगे और आपकी परीक्षाओं में किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं उस पर भी हम लोग बात करेंगे। फिर हम लोग सल्तनत काल के बारे में भी पढ़ेंगे, विजयनगर साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे, बहमनी साम्राज्य के बारे में भी पढ़ेंगे, स्वतंत्र प्रांतीय राज्यों के बारे में पढ़ेंगे, सूफी आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे हम लोग, भक्ति आंदोलन के बारे में भी बात करेंगे, मुगल साम्राज्य को भी हम लोग पढ़ेंगे, मुगल शासन व्यवस्था को भी पढ़ेंगे और मराठों का उत्कर्ष भी हम लोग देखेंगे। ये आपकी दूसरी क्लास हो जाएगी, इसमें मध्यकालीन भारत को हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। बाद में याद रखिए हम लोग इतिहास को एक कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। इस तरह तरह आप देखिए कि हम लोग जो भूगोल होगा उसे भी कंप्लीट कर देंगे, एक एक क्लास कर देंगे, जोड़ देंगे उन क्लासों को, ठीक है। तो आपको परेशान नहीं होना है। उसके बाद हम लोग तीसरी क्लास में देखेंगे आधुनिक भारत, और आधुनिक भारत में हम लोग उत्तरकालीन मुगल साम्राज्य सम्राट को पढ़ेंगे। फिर आपके भारत में यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों का आगमन होता है, इस पर हम लोग बात करेंगे। फिर बंगाल पर अंग्रेजों का अधिपत्य यानी कि शासन की शुरुआत किस तरह से होती है उस पर बात करेंगे हम लोग। अंग्रेजों के मैसूर से संबंध किस तरह से रहते हैं उसे भी देखेंगे हम लोग। सिख एवं अंग्रेजों के बारे में भी बात करेंगे। कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल हम लोग देखेंगे। अंग्रेजी शासन के विरुद्ध महत्वपूर्ण जो विद्रोह हुए हैं, और आप लोग कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठाइए, आपके जो महत्वपूर्ण विद्रोह हुए हैं उनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में हमेशा पूछे जाते रहे हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, महान क्रांति को पढ़ेंगे, और आप सभी जानते हैं कि इससे भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आए हैं। अठारह सौ सत्तावन की ईस्वी की महान क्रांति के प्रमुख केंद्र कौन रहे हैं उस पर भी बात करेंगे। भारत का स्वतंत्रता संघर्ष देखेंगे हम लोग और महत्वपूर्ण तथ्य से संबंधित देखेंगे। भारतीय धार्मिक, सामाजिक और राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण संगठन और जो संस्थाएं रही हुई हैं और इन संस्थाओं से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आए हैं तो उन्हें भी हम लोग देख लेंगे।
भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण आंदोलन और घटनाएं जो जुड़ी हुई हैं उन्हें भी देखेंगे। भारत के जो महान शहीद रहे हैं उन पर हम लोग बात करेंगे। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख वचन और नारे, आप देखते होंगे कि ये नारा किसने दिया था, करो मरो का नारा किसने दिया था, तो इस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित प्रकाशित पत्र पत्रिकाएं और पुस्तकों से भी आप देखते हैं कि क्वेश्चंस आ जाते हैं, इन पर भी बात करेंगे। उपाधि प्राप्तकर्ता और दाताकर्ता, कि आप देखिए आपसे पूछ लेता है राष्ट्रपिता की उपाधि महात्मा गांधी को किसने दी थी, नेता की उपाधि किसने दी थी सुभाष चंद्र बोस को, तो इस पर भी बात कर लेंगे। कांग्रेस के अधिवेशन से भी अधिवेशन जो हुए हैं उनसे भी आप देखते हैं क्वेश्चंस पूछे जाते रहे, तो कब हुए, कहाँ हुए और उसमें अध्यक्ष कौन रहा है, इन सब पर बात करेंगे। ब्रिटिशकालीन जो आयोग और समितियां कमेटी रहे हैं उन पर भी बात करेंगे। भारतीय प्रेस का विकास किस तरह से हुआ है उसे भी देखेंगे। भारत की ऐतिहासिक लड़ाइयां जो हुई हैं उन्हें हम लोग एक ओवरव्यू ले लेंगे। प्रमुख जो राजवंश हुए, संस्थापक हुए, राजधानी हुई, इनसे भी क्वेश्चंस आते रहते हैं, इन्हें भी देख लेंगे। सामाजिक सुधार अधिनियम पर बात करेंगे। मुस्लिम मुस्लिम सामाजिक धार्मिक आंदोलन और जो संगठन है उन पर भी हम लोग बात कर लेंगे। यानी कि तीसरी क्लास में आपका इतना कवर हो जाएगा। फिर हम लोग बात करेंगे विश्व इतिहास, और इसमें आप देखिए विश्व यानी कि वर्ल्ड हिस्ट्री को पढ़ेंगे और ज़्यादा विस्तार से हमें नहीं पढ़ना है, जहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उन्हीं टॉपिक को हमें देखना है। तो इसमें पुनर्जागरण पर हम लोग बात करेंगे। अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम किस तरह से हुआ है, फ्रांस की राज्य क्रांति, इटली का एकीकरण, जर्मनी का एकीकरण, रूसी क्रांति, औद्योगिक क्रांति, इंग्लैंड में क्रांति, प्रथम विश्व युद्ध और चीनी क्रांति, तुर्की, इटली में फासिस्टों का उदय, जर्मनी में नाजीवाद का उदय, जापानी साम्राज्य और द्वितीय विश्व युद्ध। यानी कि वर्ल्ड हिस्ट्री में इतने टॉपिक हम लोग कवर करेंगे, इतने चैप्टर एक तरह से आपके ये कवर करेंगे हम लोग, ठीक है। ये आपका इतिहास खत्म हो जाएगा, चार क्लासें आपकी खत्म हो जाएंगी। इसके बाद हम लोग भूगोल पर बात करेंगे और सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे भूगोल में, एक क्लास में हम लोग कवर करेंगे ब्रह्मांड, सौरमंडल, पृथ्वी और उसका सौरिक संबंध, पृथ्वी की आंतरिक संरचना, स्थलमंडल, महाद्वीप, जलमंडल, महासागरीय जलधाराएं, वायुमंडल, विश्व की प्रमुख फसलें उत्पादक देश, विश्व के प्रमुख खनिज एवं उत्पादक देश, विश्व के विनिर्माण उद्योग, विश्व के प्रमुख औद्योगिक नगर, विश्व की प्रमुख जनजातियां, विश्व की प्रमुख वनस्पति और फिर आप देखेंगे कब, कबीलाई मानव के कुछ प्रमुख आवास, विश्व के प्रमुख भौगोलिक भौगोलिक उपनाम, विश्व के प्रमुख स्थान, विश्व की प्रमुख भौगोलिक खोजें, विश्व के महासागर, विश्व की प्रमुख नहरें, विश्व की प्रमुख जलसंधियां, विश्व के प्रमुख जलडमरू, विश्व की प्रमुख नदियां, नदियों के किनारे बसे विश्व के प्रमुख नगर, विश्व की प्रमुख जलप्रपात, विश्व की प्रमुख झीलें, विश्व के प्रमुख पर्वत शिखर और विश्व के प्रमुख द्वीप, विश्व के प्रमुख पठार, विश्व के प्रमुख रेगिस्तान, विश्व के प्रमुख देशों की राजधानी और मुद्रा, विश्व के भू आवेष्टित देश और विश्व प्रसिद्ध स्थल।
एक और आपको सलाह दूंगा कि एक क्लास में आप लोग विश्व का भूगोल या भूगोल कवर कर लेंगे, लेकिन आप लोगों को क्या करना है, एक एक आपकी मैप्स के नाम से, मानचित्र के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उस प्लेलिस्ट सूची को आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा। और आप सभी जानते हैं कि आप जब भूगोल पढ़ते हैं तो map का सहारा लेकर आप लोग पढ़ा करिएगा। उसमें हम लोगों ने महासागरों के बारे में बात की हुई है, महा जो झीलें हैं आपकी, जो आपकी नदियां हैं, या फिर आप देखिए देश हैं, सब के बारे में कवर किया हुआ है। तो एक बार ज़रूर उसे आप लोग के पास टाइम है तो आप लोग वहाँ से कवर कर सकते हैं। फिर हम लोग क्या करेंगे कि पांचवी क्लास में आपका, पांचवी क्लास आपकी हो जाएगी, इसमें भारत का भूगोल। क्या हो जाएगा? भारत का भूगोल। और इसमें सामान्य जानकारी देखेंगे, भारत का भौतिक स्वरूप पर बात करेंगे, भारत की नदियां, भारत की प्रमुख झीलें, भारत के प्रमुख जलप्रपात, भारत की जलवायु, भारत की मिट्टी, भारत की कृषि, भारत में सिंचाई, भारत के खनिज संसाधन, भारत के उद्योग, भारत में परिवहन, भारत की जनगणना 2011 की, और भारत की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं, नदियों के किनारे बसे प्रमुख नगर, भारत की पर्वतीय नगर, भारत के प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान, भारत के बाघ अभ्यारण्य, भारत के प्रमुख भौगोलिक उपनाम, भारतीय राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की राजधानियां और भारतीय जो जनजातियां हैं, इन्हें हम लोग कवर करेंगे। देखिए, और 2011 अभी आप सभी जानते हैं कि महामारी, कोरोना महामारी के कारण 2021 की जनगणना नहीं हो सकी, तो 2021 की जनगणना के अंतिम आंकड़े जब तक नहीं आ जाते तब तक आपकी 2011 की जनगणना से ही आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और आप सभी जानते हैं कि अच्छी खासी संख्या में इनसे क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो ये भी आप लोग कवर कर लेंगे। और याद रखिए, देखिए आप लोगों को बैकग्राउंड कम ही बताया जाएगा, आपको वही पॉइंट बताए जाएंगे इसमें, और बहुत तेज़ी से हम लोग कवर करेंगे कि बहुत जल्दी आपकी lucent कवर हो जाए। और अगर आपको विस्तार में पढ़ना है तो मेरी सलाह है कि आप लोग lucent की जगह आप लोग NCERT books पढ़ लीजिए और भी स्पेशल बुक्स पढ़ लीजिए। ये केवल आप देखिए कि रिवीजन के उद्देश्य से अपने पास रखा करिएगा lucent को। जब आप लोग पेपर देने जा रहे हैं, कम टाइम बचा हुआ है, तो रिवीजन के पॉइंट व्यू से आप लोग lucent को पढ़ सकते हैं, ठीक है। और आप देखिए सिविल सर्विस और स्टेट PCS की तैयारी करने वाले बच्चे भी lucent को रिवीजन के पॉइंट व्यू से पढ़ते हैं। अगली क्लास में हम लोग भारतीय अर्थव्यवस्था को कवर करेंगे, अर्थशास्त्र पर बात करेंगे, अर्थव्यवस्था पर बात करेंगे, आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास पर हम लोग बात करेंगे, राष्ट्रीय आय पर बात करेंगे, आर्थिक आयोजन नीति आयोग, छठी आर्थिक गणना 2014, गरीबी, नई आर्थिक नीति, भारतीय वित्त व्यवस्था, कृषि उद्योग, विदेशी व्यवसाय, व्यापार और भुगतान संतुलन, अर्थशास्त्र परीक्षा उपयोगी तथ्य देखेंगे, महत्वपूर्ण जो सब आर्थिक शब्दावली हैं, विविध तथ्य, केंद्रीय बजट 2021-22 को हम लोग बात कर लेंगे। और आप देखिए 21 22 23 भी आ चुका है तो उसे भी हम लोग देख लेंगे। भारतीय संविधान में अगर हम लोग बात करें, अगली क्लास में हम लोग भारतीय संविधान को कवर करेंगे। और भारतीय संविधान में हम लोग कवर करें भारतीय संविधान की विकास का जो संक्षिप्त इतिहास रहा है। आप देखिए कि अगर हम लोग भारतीय संविधान को पढ़ते हैं तो इतिहास को जोड़कर हम लोग पढ़ते हैं, विभिन्न अधिनियम आए हुए थे उन्हें हम लोग पढ़ते हैं।
फिर भारतीय संविधान सभा के बारे में पढ़ेंगे, भारतीय संविधान की उद्देशिका और या अथवा प्रस्तावना के बारे में बात करेंगे। भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत क्या रहे हैं। आप लोग कई लोग कह देते हैं कि उधार का थैला है हमारा संविधान, आप समझ रहे हैं, लेकिन याद रखिए हम लोगों ने ज्यों के त्यों कॉपी पेस्ट नहीं किया हुआ है। हमें जो हमने विभिन्न देशों का एक तरह से पढ़े, उनका मूल्यांकन किया, जो हमें जरूरत रही उसमें सुधार करके हमने अपने संविधान में शामिल किया हुआ है। तो किस संविधान से हमारे कौन से स्रोत रहे हैं, मौलिक अधिकार किससे लिए हैं, मौलिक कर्तव्य किससे लिए हुए हैं, इस सब पर बात करेंगे। भारतीय संविधान की अनुसूचियों पर बात करेंगे। देसी रियासतों का भारत में विलय किस तरह से हुआ है, संघ और उसका राज्य क्षेत्र, राज्यों का पुनर्गठन, भारतीय नागरिकता, मौलिक अधिकारों के बारे में पढ़ेंगे। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत की बात करेंगे, मौलिक कर्तव्य भी देखेंगे। देखिए आपको मौलिक कर्तव्य भी दिए गए, मौलिक अधिकार भी दिए गए, कुछ अधिकार हैं तो कुछ आपके कर्तव्य भी होना चाहिए। संघीय कार्यपालिका पर हम लोग बात करेंगे, संघीय संसद पर बात करेंगे, भारत का महान्यायवादी पढ़ेंगे, भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक पर भी बात करेंगे, भारत की संचित निधि और भारत की आकस्मिकता निधि, संविधान में संशोधन किस तरह से, न्यायपालिका, राज्य की कार्यपालिका, केंद्र राज्य संबंध, अंतरराज्यीय परिषद, नीति आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, वित्त आयोग, लोक सेवा आयोग, निर्वाचन आयोग, परिसीमन आयोग, भारतीय राज्य व्यवस्था में वरीयता अनुक्रम, राजभाषा, आपात उपबंध, जम्मू कश्मीर को विशेष संवैधानिक दर्जा मिला हुआ था उस पर भी बात कर लेंगे। अब तो आप सभी जानते हैं कि खत्म हो चुका है। भारत के राष्ट्रीय चिन्ह, संसद की वित्तीय समितियां, पंचायती राज, महत्वपूर्ण शब्दावलियां, संविधान के कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद, संविधान में किए गए प्रमुख संशोधनों पर हम लोग बात करेंगे। और अभी तक आपके जितने भी संशोधन हुए हैं उन सबको हम लोग इस क्लास में कवर कर लेंगे। फिर हम लोग आगे चलेंगे और आगे हम लोग क्या करेंगे, संविधान के बाद कहाँ क्या पढ़ेंगे हम लोग, एक बहुत बड़ा टॉपिक हमारा एक तरह से आप सोचिए कवर हो जाएंगे। आगे आता है भौतिक विज्ञान, और भौतिक विज्ञान में आप देखिए हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे इस क्लास में। इसमें मात्रक, गति, कार्य, ऊर्जा, शक्ति के बारे में पढ़ेंगे, गुरुत्वाकर्षण के बारे में पढ़ेंगे, दाब, प्लवन, पृष्ठ तनाव, श्यानता, प्रत्यास्थता, और फिर आप देखिए कि आप लोग क्या करेंगे इसमें अगला हम लोग इसी में आवर्त गति, तरंग, ध्वनि, ध्वनि तरंग, ऊष्मा, प्रकाश, स्थिर विद्युत, विद्युत धारा, चुंबकत्व, परमाणु रेडियो सक्रियता, नाभिकीय विखंडन तथा संलयन, ब्रह्मांड, विविध इसमें आप देखिए वैज्ञानिक उपकरण हैं, भौतिक संबंधी महत्वपूर्ण जो मात्रकों का एक पद्धति से दूसरी पद्धति में परिवर्तन देख लेंगे, मापतौल के विभिन्न मात्रक, विभिन्न यंत्रों उपकरणों की जो आप देखिए उपकरणों के आविष्कारक जो रहे हैं उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है। फिर आप देखेंगे रसायन विज्ञान हम लोग एक क्लास में कवर करेंगे। इसमें पदार्थ और उसकी प्रकृति देखेंगे, परमाणु संरचना देखेंगे, गैसों का आचरण देखेंगे, तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण, रासायनिक ऑक्सीकरण और अवकरण देख लेंगे।
और आप देखिए रासायनिक बंधन, ऑक्सीकरण, अवकरण देखेंगे, अम्ल, भस्म, लवण पर बात करेंगे, विलयन पर बात करेंगे, कार्बन और उसके यौगिक देखेंगे, ईंधन धातुएं, ईंधन धातुएं समझ रहे हैं, अधातुएं, मिश्र धातु, मानव निर्मित पदार्थ, उत्प्रेरण, इन सब पर हम लोग एक क्लास में रसायन विज्ञान को कवर कर लेंगे। फिर आएंगे हम लोग जीव विज्ञान पर। इसमें जीवधारियों का वर्गीकरण किस तरह से हुआ है, कोशिका विज्ञान के बारे में पढ़ेंगे, जैव विकास के बारे में पढ़ेंगे, अनुवांशिकी के बारे में पढ़ेंगे, वनस्पति विज्ञान के बारे में पढ़ेंगे, पारिस्थितिकी के बारे में पढ़ेंगे। फिर आप देखिए हम लोग इसी में प्रदूषण के बारे में पढ़ेंगे, प्राणी विज्ञान के बारे में पढ़ेंगे, मानव शरीर के तंत्र, पोषक पदार्थ, पोषण, मानव रोग, विविध विज्ञान की प्रमुख कुछ आप देखिए जो शाखाएं हैं उन पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है। फिर एक क्लास में हम लोग विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के बारे में भी बात कर लेंगे। इसमें भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान, भारतीय परमाणु अनुसंधान, भारतीय रक्षा प्रौद्योगिकी को कवर कर लेंगे और एक एक क्लास में हम लोग कंप्यूटर को भी कवर कर लेंगे इससे आगे क्लास में, ठीक है। फिर आप देखिए खेल कूद पर भी हम लोग बात कर लेंगे, जो ओलंपिक खेल होते हैं, राष्ट्रमंडल खेल होते हैं, एशियाई खेल होते हैं, कुछ प्रमुख खेल और उनसे संबंधित जानकारियां, विभिन्न खेल और उनसे संबंधित प्रमुख कप और ट्रॉफियां जो होती हैं उन पर बात करेंगे। प्रमुख खेलों में एक पक्ष के खिलाड़ियों की संख्या क्या होती है, प्रमुख देशों के राष्ट्रीय खेल, विभिन्न हम लोग क्या करेंगे, विभिन्न खेलों के खेल परिचय देख लेंगे, प्रसिद्ध खेल मैदान उनसे संबंधित खेल देख लेंगे, खेलों से संबंधित पुरस्कार, भारत की प्रमुख जो खेल संस्थाएं हैं उन्हें भी हम लोग देख लेंगे। फिर अगली क्लास में हम लोग विविध कवर करेंगे और विविध हो सकता है कि दो क्लासों में कवर किया जाए। ऐसा इसलिए बोल रहा हूं कि इसमें आप देखिए भारत में प्रथम महिलाएं किस किस पद पर पहुंची हैं इन्हें देखेंगे। फिर आप देखिए हम लोग क्या करेंगे, भारत में प्रथम पुरुष देखेंगे, भारत में प्रथम अन्य जो सामान्य एक तरह से आप सोचिए कि जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस माने जाते हैं। भारत में सबसे सर्वाधिक बड़ा, लंबा और ऊंचा क्या क्या है उन्हें हम लोग बात करेंगे, ठीक है। और फिर हम लोग विश्व में प्रथम बात करेंगे, क्या प्रथम है, विश्व में सर्वाधिक बड़ा, छोटा, लंबा, ऊंचा, प्रमुख देशों के राष्ट्रीय चिन्ह देख लेंगे, अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं देख लेंगे। आपसे पूछ लेता है कि भारत चाइना को के जो अलग सीमा करती है उस नाम, उसे किस नाम से जानते हैं, इस तरह की बात क्वेश्चंस हम लोग देख लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, प्रमुख देखिए प्रमुख देशों के राष्ट्रीय स्मारक देख लेंगे, मानचित्र की रेखाएं, प्रमुख देशों की समाचार एजेंसियां, प्रमुख देशों के सरकारी दस्तावेज, क्या प्रमुख देशों के सरकारी दस्तावेज, विभिन्न देशों के राजनीतिक दल देख लेंगे हम लोग, प्रमुख चिन्ह और प्रतीक देख लेंगे, प्रमुख देशों के राष्ट्रीय पशु पक्षी देख लेंगे, विश्व की अंतर्राष्ट्रीय विमान विश्व की अंतर्राष्ट्रीय विमान सेवाएं देशों देख लेंगे। फिर आपका विश्व की प्रमुख समाचार एवं प्रकाशन स्थल देख लेंगे। विश्व की प्रमुख गुप्तचर संस्थाओं के बारे में बात कर लेंगे। विभिन्न देशों की संसदों के बारे में बात करेंगे हम लोग, और संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में हम लोग बात कर लेंगे। विश्व के कुछ अन्य प्रमुख संगठन हैं उन पर बात करेंगे। विश्व के प्रमुख संगठन, उनके मुख्यालय कहाँ हैं, समकालीन संयुक्त राष्ट्र, समकालीन संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय वर्ष देख लेंगे। फिर हम लोग समकालीन संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय दशक देख लेंगे। महत्वपूर्ण राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस देख लेंगे। भारत के प्रमुख पर्यटन स्थल देख लेंगे। भारत के प्रमुख विरासत स्थल देखेंगे। भारत की प्रतिरक्षा देखेंगे। भारत के सैनिक प्रशिक्षण संस्थान देखेंगे। भारत की आंतरिक सुरक्षा के बारे में पढ़ेंगे हम लोग। भारत की आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था के बारे में पढ़ लेंगे। फिर हम लोग प्रमुख राज्यों की स्थापना कब हुई है, भारत के प्रमुख शोध संस्थाओं के बारे में पढ़ेंगे। भारत के प्रमुख वाद्य यंत्र तो उस, उनके जो वादक हैं उन पर बात कर लेंगे। ठीक है, भारत के प्रमुख शोध संस्थान, भारत के प्रमुख शोध संस्थानों के बारे में पढ़ेंगे हम लोग। और फिर आप देखिए हम लोग क्या करेंगे, प्रमुख शास्त्रीय संगीत जो होते हैं उन पर बात कर लेंगे, उनके कलाकार जो होते हैं उन पर बात करेंगे हम लोग। भारत के सांस्कृतिक संस्थान और स्थापना कब हुई है उन्हें देख लेंगे। समाधि स्थल आपसे पूछ लेता है रानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ है, उन पर भी बात करेंगे। राज्यों से संबंधित लोक नृत्य हम लोग देखेंगे और प्रमुख आपके जो व्यक्तियों के लोकप्रिय उपनाम देखेंगे हम लोग। प्रमुख व्यक्तियों से संबंधित स्थान, प्रमुख पुरस्कार और सम्मान देखेंगे, राष्ट्रीय पुरस्कार और राष्ट्रीय पुरस्कार और दादा साहब फाल्के पुरस्कार पाने वाले व्यक्तियों को देख लेंगे। भारत रत्न से सम्मानित व्यक्तियों को, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित साहित्यकारों को, समझ रहे हैं आप लोग, और महान कार्यों से संबंधित व्यक्ति, प्रमुख लेखक और उनकी पुस्तकें देख लेंगे। और इस तरह से आपकी lucent कवर हो जाएगी। तो हम लोग इतने चैप्टर कवर करने वाले हैं, इतने टॉपिक कवर करने वाले हैं। चलिए तो आप लोग बताइए कुछ आपके सुझाव हों तो उसे उन्हें भी हम लोग मानेंगे। लेकिन अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे आपके भारत के प्राचीन इतिहास को हम लोग बड़े प्यार से पढ़ेंगे और आप देखिए कि बड़े विस्तार से पढ़ेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि अगर आप लोग किसी भी गवर्नमेंट की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और रिवीजन के पॉइंट व्यू से आप लोग जरूर स्टेट PCS में भी इसे पढ़ सकते हैं, इस बुक्स को कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप लोग एंजॉय करते रहिए। चलिए हम लोग मिलते हैं आगे।